बिस्मिल्लाह। आज हम किताबों का का अर्थ तेरी किताब, तो किताबों का अंता, किताबों और का तेरा तेरी इस ताल्लुक से पढ़ चुके हैं। किताबों का तेरी किताब, तो किताबों का का के बाद अंता का इजाफ़ा करते हैं, अंता ऐड करते हैं, तो इसका क्या अर्थ है, तो इस ताल्लुक से हम जानेंगे, जिस पे अक्सर लोग ध्यान नहीं देते हैं, हालांकि मुफीद बात है। इसके अलावा हम पांच नए अरबी शब्द सीखेंगे। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि क्या पढ़ चुके हैं, किताब का तेरी किताब, इंग्लिश में your book. इसी तरह एक और एग्जाम्पल हमें कहना है आपका कलम, तेरा कलम, तो कैसे कहेंगे? कलमों का, आपका कलम, your pen. किताबों का अंता, आपकी ही किताब, तो ये तर्जमा में फ़र्क है। किताबों का तेरी किताब, लेकिन का के बाद अंता का इजाफ़ा करेंगे, अंता ऐड करेंगे तो तर्जमा होगा आपकी ही किताब। किताबों का आपकी किताब, किताबों का अंता आपकी ही किताब। तो बात में ज़ोर पैदा करने के लिए ऐसा हम करते हैं या ऐसा किया जाता है। अगर शक है बात में तो उस शक को दूर करने के लिए इस तरह हम जुमले में इस्तेमाल करते हैं। क के बाद अंता, हु के बाद हुआ, हा के बाद हिया, इस तरह हम आगे बताएंगे। कलम का अंता, आपका ही कलम, लेकिन अंता नहीं होता और कलमों का सिर्फ होता तो क्या तर्जमा होता? आपका कलम। लेकिन अंता है तो क्या तर्जमा होगा? कलमों का अंता, आपका ही कलम। अगर आप शुरू में हाज़ा ऐड कर दे तो एक जुमला तैयार हो जाएगा, हाज़ा किताबों का अंता, यह आपकी ही किताब है। हाज़ा कलमों का अंता, यह आपका ही कलम है। ये उसलूब अंदाज़ जुमला में ज़ोर पैदा करने के लिए यूज़ किया जाता है, जो अभी मैंने बताया अंता क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। किताबों का तेरी किताब, लेकिन किताबों का अंता तेरी ही किताब, तो जुमले में हम ज़ोर पैदा करने के लिए ऐसा करते हैं। ये पढ़ लें, This is used in case of doubt or dispute, यानी शक का मामला हो तो शक दूर करने के लिए इस तरह हम यूज़ करते हैं। इसके अलावा ये देखें आप, हाज़ा बैतुहु, यह उसका घर है। हाज़ा कलमी, यह मेरा कलम है। ज़ालिका किताबुहा, वह उसकी किताब है। तो ये सिंपल बात हो गई, लेकिन हमें ज़ोर पैदा करनी है, जुमले में ज़ोर डालना है, शक दूर करना है, तो कैसे कहेंगे? हाज़ा बैतुहु, यह उसका घर है।
तो हुआ लगा देंगे तो क्या तर्जमा होगा? हाजा बैतुहु हुआ, यह उसका ही घर है। हाजा कलमी, यह मेरा कलम है। हाजा कलमी अना, यह मेरा ही कलम है। ज़ालिका किताबुहा, वह उसकी किताब है। ज़ालिका किताबुहा हिया, वह उसकी ही किताब है। यहाँ देखें हु उसका उसकी, हा उसका उसकी, दोनों में फ़र्क जान चुके हैं। अगर नहीं जानते तो आप पिछले लेसन में तलाश कर ले, प्लेलिस्ट्स में, उसमें सारे लेसन्स आपको मिल जाएंगे। या मीन्स मेरा मेरी, का तेरा तेरी, की तेरा तेरी। तो सारे के कवायद हु, हा, या, का, की, इन सब के कवायद और नियम आप पढ़ चुके हैं पहले, वहाँ देख सकते हैं। लेकिन हमें जुमले में ज़ोर पैदा करने के लिए कैसे यूज़ करते हैं, कैसे करना है हमें, हु के बाद हुआ का इजाफ़ा करेंगे, हा के बाद हिया, या के बाद अना, का के बाद अंता, की के बाद अंती। तो जो हु है ऊपर में, हुआ का पॉसेसिव प्रोनाउन फॉर्म है, हिया का हा, अना का या, अंता का क, अंती का की। तो आप ज़ोर पैदा करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कह रहे हैं कि यह उसका कलम है, हाजा कलम हूँ, लेकिन यह उसका ही कलम है तो हाजा कलम हुआ। किताबुहु हुआ, किताबुहा हिया, किताबी अना, किताबु का अंता, किताबु की अंती, इस तरह से। अगर आप हाजा या ज़ालिका का यूज़ करते हैं शुरू में, किताबुहु हुआ, उसी तरह नीचे तक, तो एक जुमला तैयार हो जाएगा। ये रहा हाजा किताबुहु हुआ, यह उसकी ही किताब है। हाजा किताबुहा हिया, यह उसकी ही किताब है। मुअन्नस और मुज़क्कर का फ़र्क है, ऊपर वाला मुज़क्कर है, नीचे वाला मुअन्नस है। ज़ालिका किताबी अना, वह मेरी ही किताब है। ज़ालिका किताबों का अंता, वह तेरी ही किताब है। ज़ालिका किताबों की अंती, वह तेरी ही किताब है। तो ज़ालिका किताबों का अंता और ज़ालिका किताबों की अंती, दोनों का फ़र्क हम पहले पढ़ चुके हैं। का मुज़क्कर के लिए, की मुअन्नस के लिए, अंता मुज़क्कर के लिए, अंती मुज़क्कर के लिए। तो इस तरह आप जुमले में इस्तेमाल करें। उम्मीद है कि आप समझ चुके होंगे। अब new Arabic words, new Arabic words.
क्या है? कैफ़ा हालुका, कैफ़ा हालुका, आपका हाल कैसा है? इंग्लिश में हाउ आर यू. अना बिखैर, मैं खैरियत से हूँ। I am fine, मैं ठीक हूँ। अल मदरसतुल मुतवस्सिततु, अल मदरसतुल मुतवस्सिता मिडिल स्कूल। अल ममलकतुल अरबियतुस सऊदिया, इंग्लिश में किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया। मुस्तशफ़ल विलादती यानी मैटरनिटी हॉस्पिटल।